हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग एक ऐसे stock के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जहां पर आपको आने वाले दिनों में एक बड़ा मूव देखने को मिल सकता है। इस stock को मैंने इसलिए सेलेक्ट किया है क्योंकि इस stock ने आज के दिन एक फ्रेश ब्रेकडाउन दिया है। तो stock का नाम है वेदांता और ये रहा चार्ट। तो आपका जो पूरा ध्यान होना चाहिए, आपको इस पर ध्यान देना है कि आप इसमें किस प्रकार से ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं टोटल दो तरीके बताऊंगा, बट उससे पहले कंसेप्ट को समझिए और ये समझिए कि मैंने इस stock को क्यों सेलेक्ट किया है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस stock का जो support था वो समवेयर अराउंड 266 रुपीज़ के आसपास था। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जब भी प्राइस इस लेवल को टच करती थी हमें अप साइड में एक मूव देखने को मिलता था, बट आज के दिन हमें इसका एक ब्रेकडाउन देखने को मिल रहा है। That means कि जो stock को सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है इस support का ब्रेकडाउन। एक चीज़ आप यहाँ पर और नोटिस कर सकते हैं और वो है आज का वॉल्यूम। तो एक बात ध्यान रखिएगा कि अगर प्राइस गिर रहा है विथ इंक्रीमेंट इन वॉल्यूम तो ये जो साइन होता है ये होता है बीरिशनेस का, और ऐसे केसेज में प्राइस के नीचे जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। अगर बात करें सिर्फ और सिर्फ वॉल्यूम की, तो ऐसा वॉल्यूम हमें नवंबर 21 के बाद देखने को मिल रहा है। लगभग दो साल के बाद हमें एक ऐसा वॉल्यूम देखने को मिल रहा है। तो ये भी एक मतलब काफ़ी इंटरेस्टिंग बात है कि इतना ज़बरदस्त हमें वॉल्यूम देखने को मिल रहा है। अब बात करते हैं कि इसको ट्रेड कैसे करते हैं। तो देखिए, इसको ट्रेड करने के दो तरीके हैं। पहला क्या है कि जैसे इस कैंडल का जब लो ब्रेक होगा तो आप वहां पर एक सेलिंग पोजीशन बना सकते हैं, या दूसरा जो कि आप इंटरनेट पर देखते होंगे कि ये लोग क्या कहते हैं कि जैसे ही कोई भी लेवल अगर ब्रेक होता है तो आप वेट करें रिट्रेसमेंट का एंड इसके बाद यहाँ पर ट्रेड लें, क्योंकि जो रिट्रेसमेंट में जो रिस्क होता है वो काफ़ी कम होता है। बट आपको एक बात ये समझना होगा कि अगर कोई भी stock ब्रेकआउट देता है, मतलब कोई भी stock अगर किसी लेवल का अगर ब्रेकआउट देता है तो यहाँ पर कोई भी गारंटी नहीं है कि ये stock जो है रिट्रेस करेगा, और ये ऑलमोस्ट मैक्सिमम लोग इस चीज़ को नहीं बताते हैं। तो मैंने कई बार पूछा भी कि सर अगर मान लीजिए इसने ब्रेकडाउन दिया तो क्या ये रिट्रेस करेगा, तो एक बात मैं आपको बता दूं कि कोई गारंटी नहीं है कि ये रिट्रेस करेगा या नहीं करेगा, कोई नहीं बता सकता। तो एक तो है आप इसके लो के नीचे ट्रेड करें और दूसरा आप इसका रिट्रेसमेंट का वेट करें जिसकी कोई भी गारंटी नहीं है। तो अब बात करते हैं कि हमारा सेलिंग लेवल क्या होगा। तो आज का जो लो है वो है 247.60। तो 245 के अगर नीचे निकलता है तो आपको एक अच्छी सेलिंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा two sixty six rupees closing basis पर। मतलब ये हुआ कि अगर इसके ऊपर कोई भी कैंडल अगर क्लोज कर देगा तो आप अपनी पोजीशन को एग्जिट कर सकते हैं। अब बात करते हैं टारगेट की।
तो फर्स्ट टारगेट आपके पास आ रहा है 235 का, सेकेंड टारगेट है 220 का एंड थर्ड टारगेट आपके पास आ रहा है 205 रुपीज़ का। आई होप कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for watching.